दोस्त के रूप में खंजर मारता है वो ज़्यादा डेंजरस है या दुश्मन बन के मारता है वो ज़्यादा डेंजरस है?
भाई के रूप में।
हाँ, तो ये भाई के रूप में किस वजह से फांसी दी? आइन तोड़ा। क्या तीन मरतबा आइन नहीं टूट गया? कासिम सूरी से सदर आरिफ अलवी एक मरतबा, पंजाब के पी दो मरतबा।
electioncommission क्यों ना चैलेंज करे अगर इसको सुप्रीम कोर्ट में करता है कि ये सिर्फ केपी में या तो बल्ला मिलेगा?
में पचहत्तर साल तारीख का सबसे मुतनाज़ फैसलों वाला electioncommission है, सबसे जानबदाराना फैसलों वाला electioncommission
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पकड़ ले, सिंगल आउट कर लें कि जनाब आटा गूंथती है तो हिलती क्यों है?
चाहिए, मैं जाना चाहिए, क्यों नहीं, क्यों नहीं?
जो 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 जिन्होंने सपोर्ट किया परवेज मुशर्रफ को।
मैं मैं कब कह रहा हूँ, अगर मैंने किया है तो मुझे भी जाना चाहिए। मुझे ना इलेक्शन से भागे, अदलिया को तमाशा बनाया, पार्लियामेंट को तमाशा बनाया, आइन तोड़ा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज लाइव शो में इरशाद भट्टी और मंसूर अली ख़ान ने नून लीगी लिफाफा खोर सहाफ़ी आमिर इलियास राना की खूब छित्रोल की और साथ आज अदालतों को भी पूरी कौम के सामने खुल के नंगा कर दिया। जबकि दूसरी तरफ pti को बल्ला वापस मिलने पर इरशाद भट्टी ने कहा कि नून लीग के हाथ से अब पंजाब भी निकल चुका है। pti को बल्ला वापस मिलने पर इरशाद भट्टी ने नून लीग के बारे में तहलका खेज़ इंकशाफात किए। आए पहले इरशाद भट्टी और मंसूर अली ख़ान की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं।
ख्याल है नहीं, उसकी दो तीन वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि मैं ये नहीं कह रहा कि फाइज़ ईसा काजी साहब ने कोई बुरा फैसला किया है, मैं ये कह रहा हूँ कि अधूरा फैसला किया है।
ठीक है,
ये मेरा हक है कहना कि, और इसमें कोई इतनी कबाहत नहीं होनी चाहिए, कोई इतना टची नहीं होना चाहिए, सेंटी नहीं होना चाहिए।
नहीं नहीं ठीक है, ठीक है। हाँ, कौन होना सेंटर?
उन मुनाफिकों को सजाएं मिलनी चाहिए। मुनाफिकत काफर के बारे में और मुनाफिक के बारे में हमारा इस्लाम क्या कहता है, आजकल चूंकि काजी साहब ने इस्लाम को बड़ा लाया था, या तो
नहीं, वैसे अगर आप इस तरह फिर बात करेंगे फिर इसमें तो बहुत से सियासतदान भी जाएंगे फिर, जो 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 जिन्होंने सपोर्ट किया परवेज मुशर्रफ को।
जाना चाहिए, मैं जाना चाहिए, क्यों नहीं, क्यों नहीं? मैं मैं कब कह रहा हूँ, अगर मैंने किया है तो मुझे भी जाना चाहिए, मुझे भी जो उतनी सजा मिलनी चाहिए।
ठीक ठीक,
मैं कह रहा हूँ कि जब आप आप आपने एक आपने एक किया था ना कि आपने कहा कि इससे आपका सवाल यह था कि इससे फ़ायदा होगा जमहूरियत को,
मीडिया तो सबसे ज्यादा जाएगा,
हाँ जमहूरियत को मैं असल बात तो ये है।
अब ये तो, तो मैंने उसके जवाब में कहा था नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि आपने अधूरा फैसला किया, उसकी वजह यह है कि आपने अपने घर में झाड़ू नहीं फेरा, उसकी वजह यह है कि उनके साथियों को नहीं आपने कुछ किया, उसकी वजह यह है कि सिविलियन को जो जमहूरी चौकों में हमें चाकू मारते हैं।
अच्छा चलें,
आप मुझे बताएं, एक आपको जो भाई के रूप में या दोस्त के रूप में खंजर मारता है वो ज़्यादा डेंजरस है या दुश्मन बन के मारता है वो ज़्यादा डेंजरस है?
भाई के रूप में
हाँ, तो ये भाई के रूप में जो हमें भाई लोग ये टकरे हुए हैं पार्लियामेंट वाले। और दूसरी बात, अच्छा पार्लियामेंट देखें ना, चार चीज़ें, हाँ, फॉर एग्जांपल आप चा,
पार्लियामेंट वाले भाई लोग हैं।
वहां बैठते थे ना कर्नल लियाकत।
नहीं नहीं मैंने
चार चीज़ें नहीं, आपने हमने वो नाम भाई लोगों का एस्टेब्लिशमेंट का रखा हुआ है, मैं इनको भाई लोग अच्छा दो चीज़ें, एक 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 फॉर एग्जांपल चार चीज़ों से भागे थे ना, इलेक्शन से भागे, अदलिया को तमाशा बनाया, पार्लियामेंट को तमाशा बनाया, आइन तोड़ा, तो और क्या परवेज़ मुशर्रफ का कसूर था?
नहीं, मैं इसीलिए मैं हैरान हूं, मैं पार्लियामेंट वाले भाई लोग। अच्छा चले, मैं इसको इसी सवाल को जो मैंने आपसे, मैं आप ही से दोबारा पूछने लगा और इसको जरा थोड़ा सा ट्विस्ट करके, वो ये है जमहूरियत को मजबूत करने की जहां पे बात हो रही है, ये बल्ले का निशान जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस मिल गया, ये जो इलेक्शंस के ऊपर जो डाउट्स थे, क्या वो अब डाउट्स खत्म हो गए? बल्ले का निशान वापस आ गया pti के पास फुल थ्रॉटल के साथ, क्या वो इलेक्शन लड़ेगी? तो क्या जो डाउट्स थे कि जी जमहूरी तरीके से शायद ये इलेक्शन ना हो, वो डाउट्स खत्म हो गए?
देखिए अभी तो electioncommission सुना है सुप्रीम कोर्ट जा रहा है, हाँ, तो और बल्ले का जो आज का है बिल्कुल उनको इंतखाबी निशान मिलना चाहिए, क्यों नहीं मिलना चाहिए।
वो तो बात की बात है ना, फिलहाल आज के स्टेटस जो है ठीक है,
और उसकी वजह यह है कि इस electioncommission ने मेरे ख्याल में पचहत्तर साल तारीख का सबसे मुतनाज़ फ़ैसलों वाला election commission है, सबसे जानबदाराना फ़ैसलों वाला election commission. पहला election commission है जिस पे दो सुप्रीम कोर्ट मुत्तफ़िक है कि इन्होंने आईनी खिलाफ वर्जी की। पहला election commission है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जमहूरियत को पटरी से उतारा। पहला election commission है जिस जिसको कहा गया कि अपने काम के अलावा सारे काम कर रहा है। पहला election commission है जिसने एक पार्टी के दो इंतखाबात कालअदम करा दिए। पहला election commission है जो सत्तर दिन एक फैसले पर बैठा रहा और फिर फैसला दिया। क्यों भाई दिया, अगले दिन सुना। पहला election commission है जिसने दूसरी मरतबा दूसरा फैसला पेशावर हाई कोर्ट पर दिया। पहला election commission है जो पार्टी बनकर पेशावर हाई कोर्ट पहुंचा। पहला election commission है जो इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात करवा नहीं सका, कराची के बल्दियाती इंतखाबात में धांधली रुकवा नहीं सका। पहला election commission जिसने इस मुल्क को आईनी, सियासी, अदालती बुहरान में धकेलने की एक ये वजह है। पहला election commission जिसको सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है इसने आइन को दोबारा लिखा।
ठीक है।
पहला election commission है जिसके बारे में वकला तंजीमें, जिसके बारे में मुल्क की एक बड़ी पार्टी, जिसके बारे में सुप्रीम कोर्ट कह चुकी कि एक पार्टी को ये level playing level playing field नहीं दे रहा, इम्तियाजी सलूक कर रहा है। तो इस election commission को ये ये जो जाएगा और जो जो कुछ कर रहा है एक अलहदा पैमाना रख के, वो तो खैर कर ही रहा है, लेकिन बल्ले का मिलने के बाद मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ के जो बहुत सारे गिले हैं वो दूर हो, हो, हो गए हैं। उसकी वजह कि उम्मीदवार खड़े हो गए, बल्ले का मिल गया। अब आठ फरवरी को अल्लाह करे इलेक्शन वाले दिन जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या मिलनी थी क्या नहीं मिलनी थी, लेकिन आठ फरवरी हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, अल्लाह करे आठ फरवरी खैर आफियत से हो जाए।
आमिर साहब, ये नून लीग के लिए कितनी परेशान कुन खबर है कि बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर आ गया वापस?
हर सियासी जमात ये चाहेगी कि उसका मुखालिफ उससे कमज़ोर हो, जैसे उन्होंने पहले फैसला किया। लेकिन चूंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और election commission पे एक गर्दान आई है, थोड़ा सा मैं बता दूं, क्योंकि हमेशा हमारे यहाँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक रिटायर्ड जज होता था, उसे कोई अदालत नहीं बुलाती थी और वो बकरी रहते थे सामने। ये वो वाहिद चीफ इलेक्शन कमिश्नर है जिसे सेनेट के इलेक्शन में सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट कहा कि सीक्रेट बैलेट खत्म कर दो, उसने कहा मैं नहीं करूंगा। ये आइन में लिखा आप ऑर्डर करें, उस सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऑर्डर नहीं किया। election commission क्यों ना चैलेंज करे अगर इसको सुप्रीम कोर्ट में करता है कि ये सिर्फ केपी में या तो बल्ला मिलेगा अगर वो फैसला अपहेल्ड है, या फिर वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेगा कि ये इनका काम नहीं था, ओरिजिनल 199A1 में भी ये नहीं जा सकते थे।
तो आप प्रेडिक्ट करेंगे उड़ जाएगा?
मेरे ख्याल में pti के लिए अभी बहुत इम्तिहान है इसके अंदर, उड़ेगा या नहीं मैं प्रेडिक्ट नहीं करता क्योंकि, लेकिन इसके अंदर हाँ
नहीं आप नहीं नहीं I agree, लेकिन आप जो दलील दे रहे हैं उसके मुताबिक आपके ख्याल में ये केपी की हद तक है ये।
मतलब ये वहीं होना चाहिए, क्योंकि अब वो बात हो रही है कि जी वो तो एफबीआर के फैसले भी चैलेंज होते हैं, लेकिन भाई जिस केस में election commission डिस्कस हो रहा है और जो बात हो रही है वो है election 2024।
अच्छा, और ये देखें, आपको ये बात तो माननी पड़ेगी ना कि जब यहाँ पे इलेक्शंस होने वाले हैं 2024 के, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शंस आप मान रहे हैं, you accept this thing कि इनके इलेक्शंस, पीपल्स पार्टी के इलेक्शंस, नून लीग के इलेक्शन सारे एक फार्स हैं, एक मजाक है, मजाक के तौर पे होते हैं ना। लेकिन यहाँ पे आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पकड़ लें, सिंगल आउट कर लें कि जनाब आटा गूंथती है तो हिलती क्यों है, तो सिर्फ इसको टारगेट कर लें, नोइंग कि ये पाकिस्तान की तीन टॉप जमातों में से एक जमात है।
अच्छा, एक तो इस आज जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है वो पढ़े, गैर आईनी है, election commission को ये हक की हासिल नहीं है, ये नंबर वन, और बल्ले का इंतखाबी निशान दिया जाए।
ठीक है, ठीक है,
नम यही प्ली थी तहरीक इंसाफ की कि ये जुर्माना कर सकते थे, कालअदम नहीं करार दे सकते थे।
दूसरी बात यह है कि अगर 9 मई को जोड़ के देखें तो फिर तो बहुत सारी सारी चीज़ें सही कह रहे हैं कि जो कौमी असम्बली, सूबाई हुकूमतें, मीर जाफ़र, मीर सादक, तनसीबात, लेकिन मेरा यहाँ ये है कि क्या पूरी तहरीक इंसाफ 9 मई में मुलव्वस थी? नहीं थी। जो आप 9 मई के वो जो तहरीक इंसाफ वाले उनको अलहदा किसी को ना लड़ने दें, आप वो अदालतों में लाएँ, वो उनको सज़ाएँ मिलें, वो जैसे बाकी तहरीक इंसाफ का इस तरह करके इस बुनियाद पे कि बल्ला लेके पूरी तहरीक इंसाफ से, वो ठीक नहीं है मेरे। अगर बल्ला हो और अगर तहरीक इंसाफ के पास बल्ला हो और उस पर इलेक्शन लड़े, बल्ला ये इसको आम ना कहें कि वैसे वोट इमरान खान का, वोट इमरान खान का होगा लेकिन कहाँ डालेंगे? जहाँ कौमी असम्बली और सेनेट में वोट मुस्तरद हो जाते हैं तो बल्ला होना ज़रूरी है। बल्ला होगा तो पंजाब में पंजाब में तहरीक इंसाफ लीड करेगी, मुस्लिम लीग नून को लाहौर में हारना पड़ेगा, मुस्लिम लीग नून लाहौर में हारेगी, हा, हारेगी हारेगी हारेगी।
हारना पड़ेगा से क्या मतलब हारेगी।
फ़ाइज़ ईसा काजी साहब जब चीफ जस्टिस बने थे, तवक्को की जा रही थी कि ये परवेज़ मुशर्रफ केस भी वो सुनेंगे, तवक्को की जा रही थी फैज़ाबाद धरना केस भी वो सुनेंगे, तवक्को की जा रही थी कि नाअहली ताहियात नाअहली केस भी वो सुनेंगे, और तीनों सुने। दूसरी बात है कि ये अधूरा फैसला है।
अच्छा,
आपने परवेज़ मुशर्रफ साहब की सज़ा बरकरार रखी, ठीक। जो परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ जजिस थे जिन्होंने इंडोर्स किया था, जो सियासतदान थे जो इसमें शामिल, अकेला आदमी तो नहीं था ना, अगर उनको सज़ाएँ मिल जाती, वो भी उनको भी अगर परवेज़ मुशर्रफ को फांसी दी है तो उनको उम्र कैद हो जाती, अगर फांसी आप उनको नहीं देते जो शामिल थे, तो फिर हो सकता है ये मैं कह सकता था कि आज कोई जो आइंदा ये चीज़ें नहीं होंगी। लेकिन वो जो डील ढील करने वाली मखलूक है जो हर मरतबा तैयार होती है उसको welcome कहने के लिए, जो मिठाइयाँ बांटती है, जो साथ खड़ी होती है, अगर ये बुरी चीज़ है, अगर आप इसको बुरी चीज़ कहते हैं पहली बात, तो फिर उनको भी मिल जाए। दूसरी बात यह है कि ये मुनाफ्कत है एक तरह से। आपने परवेज़ मुशर्रफ साहब को किस वजह से फांसी दी? आइन तोड़ा। क्या तीन मरतबा आइन नहीं टूट गया? कासिम सूरी से सदर आरिफ अलवी एक मरतबा, पंजाब के पी दो मरतबा, मरकज़ तीन मरतबा। क्या ये दूध के धुले हैं? ये सिर्फ जमहूरी चोगे पहन के आते हैं, अंदर से मुनाफ्कत करते हैं कि डेफिनेटली हाँ।
कंपैरिजन किया जा सकता है आपके ख्याल में? इन चीज़ों का कंपैरिजन बनता है।
जब जस्टिस बंदियाल की supreme court, justice Faez Isa Qazi की सुप्रीम कोर्ट दोनों कह रही हैं कि ये आइन शिकन है, आइन तोड़ा, election commission ने तोड़ा, गवर्नर्स ने तोड़ा। और मजे की बात सुने आप, ये अब अब इस मुनाफ्कत को क्या कहेंगे कि election commission ने दो सूबों के पैसे मांगे, वो गई वजारत खजाना इसहाक डार साहब, वो गई वफाकी कॉलोनी, वो गई कौमी असम्बली, पैसे नहीं है, फाइनेंस बिल मुस्तरद हुआ चूंकि हुकूमत को शिकस्त दी, दोबारा एतमाद का वोट ले लिया।
ठीक। ठीक।
तो ये ये जो मुनाफ्कतें होती हैं जमहूरी चोगों में इनको, और फिर अच्छा फिर मजे की बात अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला ना देती, ना कहती कि इन्होंने आइन तोड़ा है, तो फिर तो ठीक है, फाइन आप कर सकते हैं। जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है तो अलामती सजाएं तो देते ना, कोई अलामती सजाएं तो मिलनी चाहिए थी।
अच्छा,
तो ये एक अधूरा फैसला है, या तो उनके सारों को मिलती। वो मुझे चौधरी शुजात का बयान याद आया कि अगर परवेज़ मुशर्रफ ने गद्दारी की है तो हम उसके साथ हमें भी सजा दें, तो या तो सारों को सजाएं दें, और फिर अगर आइन तोड़ना इतना ही बुरा है तो जो सिविलियन आइन तोड़ते हैं उनको भी सजाएं दें।
ठीक।
नाज़रीन, इरशाद भट्टी ने बिल्कुल ठीक कहा कि ये अधूरा फ़ैसला है जो सुप्रीम कोर्ट से आया है।
परवेज़ मुशर्रफ तो मर चुका है, हमारी अदालतें उसे फांसी दे रही है, जबकि जो इसके सहूलतकार थे, जो इसके साथ जुर्म में बराबर शरीक थे, वो आज तो ज़िंदा हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला क्यों नहीं देती? फांसी ना सही उनको उम्र भर सज़ा ही दे दें या कोई तो सज़ा उनके ख़िलाफ़ होनी चाहिए। मगर हमारी अदालतों के जज इतने बहादुर कहाँ? ये सिर्फ मुर्दा लोगों के केस सुनते हैं, उनको इंसाफ देते हैं, मगर जो जेलों में पड़े हैं उनके लिए कोई इंसाफ इनके पास नहीं है। इरशाद भट्टी ने कहा कि हमारा हर इदारा करप्शन में मुलव्विस है। मुल्की तारीख़ का करप्ट तरीन electioncommission, मुतनाज़ा तरीन electioncommission है, जो बाकी किसी जमात के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार नहीं देता। सारी पार्टियों में से इसे सिर्फ pti नज़र आती है और ये pti से बल्ला छीन लेता है। और जब लाहौर हाई कोर्ट pti को बल्ला वापस करता है तो electioncommission पार्टी बनकर इनके ख़िलाफ़ लाहौर पहुंच जाता है। इस पर मंसूर अली ख़ान ने बिल्कुल ठीक कहा कि electioncommission का किरदार ये है कि वो pti को इलेक्शन से आउट करने में लगा हुआ है। electioncommission का काम साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाना होता है, सारी सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देना होता है, मगर यहाँ तो electioncommission pti से बल्ला छीनने की जंग लड़ रहा है। अब देखते हैं कि इस जंग में pti जीतती है या electioncommission. नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या कहना है? अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।